तो इस वीडियो में बच्चों हम कवर करेंगे calculation of CFSE in tetrahedral complexes. तो ये आपका tetrahedral के Splitting का डायग्राम है। प्रीवियस वीडियो में मैंने सिखाया था, बताया था आपको कैसे स्प्लिट किए टी टू ई। तो अब आपको सबकी CFSE निकाल के देखनी है। CFSE आपने ऑक्टा में निकाली थी ना, वही कंसेप्ट है, वही काम है, कुछ नया नहीं है। तो शुरू करिए। डी वन, एक इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा? एक इलेक्ट्रॉन जाएगा आपके ई में, तो CFSE कैसे आएगा? वन का मल्टीप्लाई कीजिए, किसमें करेंगे? माइनस टू बाई फाइव में, डेल्टा टी प्लस ये तो जीरो का मल्टीप्लाई कर दीजिए three by five delta T में, minus two by five delta T, minus two by five delta T, minus point four delta T. ये रहा डी वन कैलकुलेशन आप, ये था आपका डी वन के लिए। चलो भाई डी टू के लिए भी निकाल लो। मैंने कहा ना यहां इलेक्ट्रॉन पेयर होंगे ही नहीं, इलेक्ट्रॉन पेयर करने का कोई कंसेप्ट नहीं है। क्यों? क्योंकि Splitting यहां पेयरिंग एनर्जी से बहुत कम है, इलेक्ट्रॉन यहां पेयर नहीं होंगे। दो इलेक्ट्रॉन कहां जाएंगे? एक इस ऑर्बिटल में, एक दूसरे वाले ऑर्बिटल में, दो का मल्टीप्लाई कर लो। कंसेप्ट आसान है बच्चा। डेल्टा टी, और ये तो जीरो से ही मल्टीप्लाई होगा, three by five delta T, तो क्या आएगा? Minus four by five delta T आएगा। आ गया, कितना आया? जीरो पॉइंट एट, हाँ जीरो पॉइंट एट डेल्टा टी। आप इस माइनस को मत ध्यान दीजिए, माइनस पे ध्यान मत दीजिए, माइनस ये मैथ का माइनस नहीं है, ये माइनस रिप्रेजेंट करता है energy is released during splitting, splitting के टाइम एनर्जी रिलीज होती है। बाकी आप वैल्यू पे ध्यान दीजिएगा, किसकी वैल्यू ज्यादा है? ये वैल्यू ज्यादा है, ये पॉइंट एट है और ये पॉइंट फोर है, पॉइंट एट ज्यादा है एज कंपेरिजन टू पॉइंट फोर, तो डी टू में आपका CFSE क्या आएगा? ज्यादा आएगा। जितना इलेक्ट्रॉन नीचे वाले ऑर्बिटल में भरोगे उतना ही ज्यादा CFSE बढ़ेगा। ऑक्टा में भरते हो ना तो नीचे टी टू जी रहता है, तो जितना टी टू जी में इलेक्ट्रॉन डालोगे CFSE उतना ही इंक्रीज होगा। अब यहां आओ, ये टेट्रा है, नीचे यहां पे ई है, जितना इलेक्ट्रॉन ई में जाएगा उतना ही CFSE आपका बढ़ेगा। अगर CFSE को बढ़ाना है, आपके कॉम्प्लेक्स को और ज्यादा स्टेबल बनाना है, जितनी एनर्जी रिलीज होगी उतना ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स स्टेबल बनेगा, और कॉम्प्लेक्स को स्टेबल बनाना है तो इसमें इलेक्ट्रॉन डालो नीचे डी वन डी टू। अब आओ डी थ्री में, ऐसे हो सकता है कुछ लोग को प्रॉब्लम आए, तो चलिए मैं इसको रफ कर देता हूं, सुनिए सब ठीक है, इसको रफ कर देते हैं और जो आप डब्बा बनाते हैं वो बना देते हैं। ये लीजिए, अब ठीक वन टू इलेक्ट्रॉन जा चुका है, वन टू थ्री, हाँ अरे सॉरी सॉरी, यहां तो दो ही रहेगा ना, यहां तो दो ही रहेगा, हम्म यहां दो ही रहेगा, यहां तीन रहेगा। चलिए चलिए, तो डी वन डी टू हो गया। अब डी थ्री पे आए, डी थ्री पे क्या होगा? इलेक्ट्रॉन यहां जाएगा, यहां कहीं नहीं जाएगा क्योंकि पेयर अप बाद में होगा।
ये ई रहा, हाँ ठीक है। तो डी थ्री में आ जाइए, दो इलेक्ट्रॉन आपके टी टू में है, minus two by five delta T plus एक इलेक्ट्रॉन आपका, दो इलेक्ट्रॉन ई में है, एक इलेक्ट्रॉन टी टू में है, three by five delta T, क्या आएगा, minus four by five plus three by five, क्या आएगा, minus one by five, minus four, हाँ ठीक, सॉरी सॉरी सॉरी, एक काम कीजिए, यहां क्या होगा, दो यहां है ना और तीन यहां है, तो यहां जाएगा plus two by five delta T, और तीन यहां है ना तो ये आएगा minus three by five delta T. अब सही है, अब सही है। तो अगर हमें डी वन बनाना हो तो एक इलेक्ट्रॉन है यहां पे, उसका multiply minus three by five में होगा, एक बार देख लीजिए जरा, तो क्या आएगा, minus zero point six delta T. D two में क्या होगा, दो इलेक्ट्रॉन है, minus three by five delta T minus छह बटा पांच, क्या आएगा, minus one point two delta T. D three में क्या आएगा, दो इलेक्ट्रॉन है, minus three by five delta T में इलेक्ट्रॉन है, प्लस के two by five delta T में, तो minus six by five plus two by five, minus four by five कितना आएगा, zero point eight minus two into हाँ प्लस वन, ठीक, minus six by five delta T plus two by five delta T minus four by five मतलब minus zero point eight delta T. आप देखिए यहां से यहां जाने पे बढ़ा था ना CFSE, यहां से यहां जाने पे CFSE क्या हो गया, घट गया। यहां से यहां जाने पे घटा क्यों, क्योंकि बेरी सेंटर के ऊपर इलेक्ट्रॉन पहुंचा, चाहे ऑक्टा में चाहे टेट्रा में, अगर बेरी सेंटर के ऊपर इलेक्ट्रॉन गया तो CFSE घटेगा। देख लो CFSE घट गया। डी फोर का निकालो, डी फोर में इलेक्ट्रॉन यहीं जाएगा, दो का मल्टीप्लाई किसमें करोगे, minus three by five delta T में, प्लस दो का मल्टीप्लाई किसमें करोगे, plus two by five delta T में, माइनस के six by five delta T plus four by five delta T, तो क्या आएगा, माइनस टू बाई फाइव, हाँ minus two by five delta T आएगा, तो क्या आएगा ये माइनस जीरो पॉइंट फोर, हाँ जीरो पॉइंट फोर डेल्टा टी, ये आ गया, क्लियर। ये डी फोर है। देख लो जितना इलेक्ट्रॉन ऊपर लेके जा रहे हो CFSE घटता जा रहा है, जीरो पॉइंट एट से घट के जीरो पॉइंट फोर पे आ गया, जीरो पॉइंट एट से घट के CFSE जीरो पॉइंट फोर पे आ गया। क्यों? क्योंकि बेरी सेंटर के ऊपर जितना इलेक्ट्रॉन जाएगा CFSE उतना ही डिक्रीज होगा। D one, D two, D three, D four हो गया, डी फाइव पे आओ, टू का मल्टीप्लाई करो minus three by five delta T में, हाँ, प्लस तीन का मल्टीप्लाई करो किसमें, two by five delta T में, ले जाओ माइनस सिक्स बाई फाइव ये आया, plus six by five delta T plus six by five delta T. तो यहां पे क्या आएगा, C F S C zero. C F S C zero का मतलब समझते हो क्या हुआ? ये जो Splitting हो रही है ना, ये Splitting नहीं होगी। देख लो, C F S C zero means splitting do not occur, मतलब डी फाइव के लिए ये जो डायग्राम बनाए हो ना, ये डायग्राम नहीं बनेगा, केवल यहीं तक सीमित रहेंगे। डी फाइव के केस में हम यहीं तक सीमित रहेंगे, हम ये डायग्राम नहीं बनाएंगे। कोई भी Splitting का केस डी फाइव के केस में नहीं देखने को मिलेगा, ठीक। कोई भी Splitting आपको डी फाइव के केस में, अच्छा ऑक्टा में भी बनाए थे ना डी फाइव का केस, हाई स्पिन, वहां भी CFSE जीरो आई थी। डी टेन बनाए थे, वहां भी CFSE जीरो आई थी। तो ऑक्टा में भी अगर CFSE जीरो आ रही है, इसका मतलब ये जो Splitting बनाए हो ना, Splitting नहीं बनेगा। अब एक इलेक्ट्रॉन यहां जाएगा डी सिक्स, डी सिक्स के लिए CFSE क्या होगा, CFSE क्या होगा निकाल लो। ये तीन है, तीन का मल्टीप्लाई माइनस के three by five delta T में कर दो, प्लस ये तीन है, तीन का मल्टीप्लाई फिर टू बाई फाइव में कर दो, टू बाई फाइव के डेल्टा टी में क्या आएगा, माइनस के nine by five delta T plus six by five delta T, क्या आएगा, माइनस थ्री बाई फाइव यानी minus zero point six delta T. देखो अभी जीरो आया था ना डी फाइव में, अब जीरो पॉइंट सिक्स हो गया। जितने इलेक्ट्रॉन यहां जाएंगे उतना ही CFSE बढ़ेगा, चाहे ऑक्टा हो चाहे टेट्रा हो। बेरी सेंटर के नीचे इलेक्ट्रॉन CFSE को बढ़ाते हैं, यानी कॉम्प्लेक्स की स्टेबिलिटी को बढ़ाते हैं। डी सिक्स और यहीं डी सेवन भी निकाल दो, एक इलेक्ट्रॉन इसमें डाल दो। डी सेवन में क्या होगा, चार का मल्टीप्लाई करोगे minus three by five delta T में, प्लस तीन का मल्टीप्लाई करोगे two by five delta T में, क्या आया, माइनस बारह बटा पांच डेल्टा टी प्लस छह बटा पांच डेल्टा टी माइनस छह बटा पांच one point two delta T. ये आ गया आपका CFSE. किसके लिए CFSE बढ़ रहा है? फिर वही बात, जितना इलेक्ट्रॉन बेरी सेंटर के नीचे होगा कॉम्प्लेक्स की स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा बढ़ेगी, जितना कॉम्प्लेक्स स्टेबल होगा उसके स्प्लिट करने पे उतना एनर्जी रिलीज होगी, CFSE की वैल्यू ज्यादा होगी। ये आ गया डी सेवन। अब हमको फिर ऊपर जाना है, डी एट मतलब यहां इलेक्ट्रॉन डालो। डी एट का मतलब, डी एट का मतलब क्या मतलब आया, चार का मल्टीप्लाई करोगे CFSE निकालने के लिए चार का मल्टीप्लाई करोगे, किसमें करोगे, माइनस थ्री बाई फाइव में, माइनस थ्री बाई फाइव में प्लस चार का मल्टीप्लाई फिर करना पड़ेगा प्लस के टू बाई फाइव में, क्या आएगा, माइनस के बारह बटा पाँच डेल्टा टी, इसमें जोड़ दो आठ बटा पाँच डेल्टा टी, माइनस बारह और आठ माइनस चार बटा पाँच minus zero point eight delta T, यह आएगा CFSE. ये है कैलकुलेशन CFSE का। देखो 1.2 से वैल्यू घट के 0.8 पे आ गई, बेरी सेंटर के ऊपर इलेक्ट्रॉन पहुंच गया, CFSE कम होने लगी। डी नाइन, डी नाइन पे आ जाओ, चार minus three by five delta T plus चार पाँच two by five delta T, क्या आएगा, माइनस बारह बटा पाँच डेल्टा टी प्लस दस बटा पाँच यानी दो, चलो दस बटा पाँच ही लिखो, डेल्टा टी क्या आया, माइनस के दो बटा पाँच, दो बटा पाँच डेल्टा टी का मतलब minus zero point four delta T, delta T की वैल्यू और कम हो गई, पॉइंट एट से घट के पॉइंट फोर पे आ गई। अब लास्ट है डी टेन, और डी टेन के लिए वैल्यू कितनी होती है सबको मालूम है। डी टेन चार का मल्टीप्लाई करो माइनस थ्री बाई फाइव में डेल्टा टी प्लस छह का मल्टीप्लाई करोगे टू बाई फाइव में डेल्टा टी, माइनस बारह बटा पाँच प्लस बारह बटा पाँच, CFSE वैल्यू क्या आ गई, आ गई जीरो। यानी डी फाइव में और डी टेन में ये Splitting का जो केस है वो नहीं होगा। डी फाइव, अभी मैं इसको जनरल पॉइंट में लिखता हूं, हो गया, रफ करें।